Hello guys, tasty home cook में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं गेहूं के कुरकुरे, जो कि बच्चों को बहुत पसंद आता है और आप इसे एक बार बना के सालों साल स्टोर कर सकते हैं। जब भी बच्चे कुछ खाने को मांगे तो आप इन्हें फ्राई करके दे सकते हैं। इस तरीके से अगर आप कुरकुरे बना के बच्चों को खिलाते हैं तो बच्चों को नुकसान भी नहीं करेगा और मार्केट का जो कुरकुरे होता है उससे बच्चे मांगेंगे भी नहीं खाने के लिए। तो बस इस कुरकुरे को बनाने के लिए आप ले लीजिए गेहूँ। जितना कुरकुरे बनाना चाहते हैं उस हिसाब से आप गेहूँ लीजिए। मैंने यहाँ पर दो गिलास गेहूँ लिया है। इसे धो लेंगे पानी में दो तीन बार ताकि जो भी धूल मिट्टी हो वो साफ़ हो जाए। उसके बाद हमें गेहूँ को भिगाना है। गेहूँ के ऊपर दो इंच तक पानी डाल के इसे हम रात भर भीगने के लिए छोड़ देंगे। दूसरे दिन कैप उठा के चेक कर लेते हैं गेहूँ हमारा अच्छे से भीगा हुआ है कि नहीं। जैसे ही आप गेहूं को प्रेस करेंगे तो ये जो है दबेगा नहीं, क्योंकि गेहूं सख्त होता है, इसे भीगने में टाइम लगता है। तो जो पानी इसमें है इसे हम बाहर निकालेंगे और इसमें दूसरा पानी डाल के इसे फिर से रात भर भीगने के लिए छोड़ देते हैं ताकि गेहूं अच्छे से भीगे। अब गेहूं को भिगाए हुए तीन दिन का टाइम हो चुका है और आइए अब देखते हैं कि अच्छे से भीगा है कि नहीं। ऊपर आप देख सकते हो ये काफ़ी बबल्स दिखाई दे रहा है और काफ़ी जो है ना खट्टी खट्टी सी स्मेल आने लगी है गेहूं से। ये पानी हम बाहर निकाल लेंगे। उसके बाद चेक करेंगे कि गेहूं भीगा हुआ है कि नहीं। जैसे ही आप गेहूं को प्रेस करेंगे तो गेहूं के अंदर से सफ़ेद सफ़ेद जो है निकलेगा, तब आप समझिए कि आपका गेहूं अच्छे से भीग चुका है। उसके बाद हमें गेहूं को ग्राइंड करना है, तो एक ग्राइंडिंग जार में हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं। आधे गिलास पानी डालेंगे, कैप लगा के गेहूं को ग्राइंड कर लेंगे। उसके बाद हमें इसे छानना है, तो छानने के लिए मैंने यहाँ पर एक बड़ी छन्नी लिया है और इसमें हम ऐड करेंगे चम्मच से या फिर कलछी से अलट पलट करते हुए, प्रेस करते हुए इसे हम छान लेंगे ताकि सारा जो गेहूं का जूस है या फिर आप कहो कि पेस्ट है वो निकल आए। जो इसकी छिलके बचे हुए हैं ये हमारे किसी काम के नहीं हैं, इन्हें हम हल्के हाथों से प्रेस करके सारा जूस निकाल के और ये छिलके फेंक देंगे। इसी तरीके से बाकी जो गेहूं है उसे भी ग्राइंड करके और सारा जूस निकाल लेंगे। तो ये मैंने सारा जूस निकाला हुआ, ये काफ़ी गाढ़ा दिखाई दे रहा है। तो इसमें हम डाल देते हैं पानी। मैंने यहाँ पर ये एक गिलास पानी इस्तेमाल किया है। मिक्स करेंगे और इसे एक बार फिर से छान लेते हैं ताकि जो भी गेहूं का छिलका हो वो निकल आए। तो चाय वाली छन्नी से छानेंगे क्योंकि इसके जो छेदे होते हैं वो बारीक होते हैं तो अच्छे से छन जाएगा। ये देखिए ये छिलका निकला हुआ है, सारा मैंने यहाँ पर छान लिया है। अब इसे हम ढक करके एक घंटे के लिए रख देते हैं क्योंकि हमने इसमें पानी का इस्तेमाल किया हुआ है, वो पानी हमें निकालना है। तो आप इसे ढक करके एक घंटे के लिए रख देते हो तो जो वाइट वाला पार्ट है गेहूं का वो नीचे दब जाएगा और जो हमने पानी इस्तेमाल किया है वो ऊपर ऊपर दिखाई देगा। ये देखिए ऊपर ऊपर आपको पानी दिखाई दे रहा है, तो इस पानी को हम छान लेते हैं।
इस कुरकुरे को बनाने में थोड़ा सा मेहनत लगती है, लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, हल्का खट्टा फ्लेवर आता है इसका। तो सारा एक्स्ट्रा पानी मैंने निकाल लिया है और जो गेहूं का वाइट वाला पार्ट था वो देखिए नीचे जमा हुआ है, इसे हम निकाल लेंगे। ये काफ़ी गाढ़ा दिखाई दे रहा है, तो इसमें हमें फिर से पानी डालने की ज़रूरत पड़ेगी। तो एक जो है बर्तन गर्म होने के लिए रखा है मैंने और इसमें हम दो ग्लास पानी ऐड करेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। जैसे ही पानी हल्का सा गर्म हो जाता है, इसमें हम गेहूं वाला पेस्ट ऐड करेंगे और इसे मिक्स करते हुए हमें पकाना है। तो ध्यान रखिएगा कि हमें इसे कंटिन्यू मिक्स करते रहना है, अगर आप हाथ रोक देंगे तो लम्स पड़ जाएगा। जैसे जैसे पकता जाएगा ये गाढ़ा होता हुआ दिखाई देगा। दस मिनट बाद आप देखेंगे कि ये काफ़ी जो है गाढ़ा दिखाई दे रहा है। फिर इसे और हम पाँच मिनट पकाएंगे। उसके बाद आप देखेंगे कि इसका कलर हल्का सा चेंज हो चुका है। फिर इसमें हम नमक ऐड कर देंगे। नमक यहाँ पर आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, मैंने एक चम्मच इस्तेमाल किया हुआ है। नमक को भी अच्छे से मिक्स करके दो मिनट तक फिर से मैंने पकाया हुआ है। अब ये काफ़ी जो है थिक दिखाई दे रहा है, कुछ इस तरीके से देखिए इतना गाढ़ा ये हो चुका है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ करके इसे ठंडा होने के लिए रखेंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तो और जो है वेटर जैसा ये दिखाई देने लगेगा। फिर इसमें हम एक चम्मच कुटी हुई लाल मिर्ची ऐड करेंगे। इसी के साथ इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक चम्मच पापड़ खार। अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप यहाँ पर मीठा सोडा इस्तेमाल कर सकते हैं। आधा चम्मच यहाँ पर मैं कलौंजी ऐड कर रही हूँ और सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। अगर आप इनमें से कोई चीज़ नहीं पसंद करते हैं तो वो स्किप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छे से मिक्स करने के बाद जो है हम बना लेते हैं कुरकुरे को। तो मैंने यहाँ पर एक पॉलीथीन लिया है बेसन की और इसे कट कर लेंगे नीचे से थोड़ा सा। पॉलीथीन को फैला के और इसमें हम बैटर को डालेंगे। पॉलीथीन को चारों तरफ से अच्छे से कवर करके हम पकड़ लेंगे और हल्के हाथों से ऊपर से प्रेस करेंगे तो नीचे से बैटर निकलेगा। उसके बाद कुरकुरे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक पॉलीथीन लिया हुआ है और इसके ऊपर हम बना लेते हैं कुरकुरे। तो बस ये हल्के हाथों से प्रेस करते हुए आप इस तरीके से सीधे सीधे जो है कुरकुरे बना सकते हैं। इसे सुखाने के लिए जो है अगर धूप में सुखा रहे हो तो दो दिन का टाइम लगेगा और फैन के नीचे सुखा रहे हो तो तीन दिन। कुरकुरे सूख कर तैयार हो चुका है। इसे आप किसी भी एयर कंटेनर में रख के सालों साल स्टोर कर सकते हैं। फ्राई करने के लिए बस आप कुरकुरे को ऑयल में डालिए, अलट पलट करेंगे। जैसे ही आप देखें कि जो है ऊपर से ये साइज़ में बड़े दिखाई देने लगे हैं, वाइट कलर दिखाई देने लगा है, इसे बाहर निकाल लीजिए। ये देखिए बहुत ही प्यारा सा कलर है, बहुत ही बढ़िया जो है हमारा कुरकुरे यहाँ पर फ्राई हो चुका है। आप चाहें तो इसी तरीके से फ्राई करके उसके ऊपर जो है मसाले डाल दीजिए, जिससे कि ये मसालेदार कुरकुरे भी बन सकता है। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मेरा ये कुरकुरे बनाने का तरीका पसंद आया होगा। खाने में बहुत ही टेस्टी और हेल्दी है, क्योंकि इसे हमने गेहूँ से बनाया हुआ है। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा।